हे एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये crispy और मज़ेदार सी samosa kachori की recipe जो बहुत खस्ता बनती है और इस समोसे से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसमें पतली पतली लेयर्स की वजह से ये खाने में बहुत crispy होती है। तो आइए देखते हैं कि samosa kachori कैसे बनाई जाती है। तो जिसके लिए मैं ले रही हूँ थ्री कप मैंने मैदा लिया है यहाँ पर। इसमें जाएगी अजवाइन सबसे पहले, फिर हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार, आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ देसी घी। आप चाहें तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से जो है किसी भी kachori, समोसे का, पापड़ी का, गोलगप्पे का जो फ्लेवर होता है वो ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है और ज़्यादा crispy बनती है। और जो मैदा होगी उसको हम घी में अच्छी तरह से रब करेंगे, इसको मसलेंगे ताकि जो हमारी मैदा है अच्छी तरह से घी से कोट हो जाए और वो ज़्यादा crispy बने। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब इस तरह की बॉल्स बन रही हैं जो आसानी से टूट भी जा रही हैं। तो इस तरह की बॉल्स बननी चाहिए। फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो आप एक ही बार में पानी ना डालें, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा उसकी ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें पानी डालें और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा डो तैयार करें। डो ध्यान रखें ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और एकदम सख्त भी नहीं होना चाहिए। अब हमारा डो तैयार है। इसमें मैं ऊपर से हल्का सा घी लगा दूंगी और इसको ढक के रख दूंगी आधे घंटे के लिए। आप इसे रेस्ट पे छोड़ दें ताकि और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो मैं जब तक इसकी जो स्टफिंग होती है वो बना लूँगी, जिसके लिए मैंने लिए हैं उबले हुए आलू। उबाल के मैंने मटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। फिर मैंने ली है तीन हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। हरा धनिया को भी हम अच्छे से चॉप कर लेंगे और स्टार्टिंग में जब हम फ्राई करेंगे उसके लिए मैंने लिया है ज़ीरा और थोड़ा सा कोरिएंडर सीड्स लिए हैं। कढ़ाई लेंगे, इसमें हम ऑयल डालेंगे और ज़ीरा और साबुत धनिया उसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें आलूओं को ऐड कर लेंगे। आलू को मैंने तोड़ लिया है, यहाँ पे मैश कर लिया है। आलूओं को हम अच्छी तरह से मिला देंगे। जितने भी मोटे-मोटे आलू हैं उनको हम तोड़ देंगे। फिर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं डाल रही हूँ red chilli powder one spoon, coriander powder one spoon, garam masala powder half spoon, ज़ीरा powder half spoon, salt to taste, turmeric powder one four teaspoon. तो इसको अच्छी तरह से मसाले में मिक्स करेंगे आलूओं को और मसाले का जो कच्चापन है वो अच्छे से पक जाना चाहिए। फिर हम ऐड करेंगे बॉईल करी हुई मटर और मटर को डाल लेंगे। अगर मटर आप कच्ची इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ा सा पहले डाल दें। फिर मैंने डाल दिया साथ ही साथ हरी मिर्च कटी हुई और अच्छे से मिला देंगे मटर को आलूओं में। फिर हम एंड में डालेंगे इसमें खूब ढेर सारा हरा धनिया कटा हुआ।
फिर अच्छे से आलू को मिला के इसे रेस्ट दे देंगे, इसको ठंडा करेंगे। फिर आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग अब रेडी है।
और।
अब हम डो को भी अच्छी तरह से गूंद लेंगे, दोबारा से इसको चिकना कर लेंगे, सॉफ्ट कर लेंगे। तो डो हमारा जो है वो और सॉफ्ट हो गया है। जब हमने इसे रेस्ट पे रखा था तो इसको अच्छी तरह से चिकना कर लेंगे। अब इसमें से थोड़ी थोड़ी हम बॉल्स निकाल के इसकी लोई बना लेंगे। अब हमें क्या करना है, आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा आटा लिया, इसकी लोई बना के अब हम इसे बेलेंगे। तो इसके, इसमें कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, तो मैं ले रही हूँ दोबारा थोड़ा सा देसी घी और हमें चाहिए थोड़ा सा मैदा सूखा। सूखा मैदा डाल के ही हम बेलेंगे लोई को। तो आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छी तरह से बेल लूँगी और जो हमारा, हम जो बेल रहे हैं वो ना पतला होना चाहिए इस हिसाब से, जैसे मैंने अभी बेला है ना, ज़्यादा मोटा नहीं चाहिए हमें, पतले से और crispy बनेगा। आप देख सकते हैं कितनी इसकी थिकनेस है। फिर हम इस पे थोड़ा सा देसी घी डल, डालेंगे और इसको ग्रीस कर लेंगे अच्छी तरह से और फिर इस पे हम डालेंगे सूखा मैदा, इसी के ऊपर अब हम डालेंगे। तो ये बहुत इजी से प्रोसेस है, आप आसानी से कर सकते हैं। फिर मैं इसको साइड से फोल्ड कर दूंगी इस तरह से, ठीक इस तरह से मैं एकदम आपको डिटेल में दिखा रही हूँ। फिर इस पर भी थोड़ा सा देसी घी जाएगा और थोड़ा सा सूखा मैदा चला जाएगा। फिर दूसरी लेयर भी उसी के ऊपर हम डाल देंगे, थोड़ा सा देसी घी जाएगा इस पर और इसी पे भी थोड़ा सा हमारा सूखा मैदा चला जाएगा। अब लास्ट टाइम हमें फोल्ड करना है इसे, तो मैंने एक और बार इसे फोल्ड कर दिया इस तरह से। अब इस पे भी जाएगा थोड़ा सा घी और मैदा। अब हम इस, अब हमें इसे ना राउंड करना है जिससे ना लेयर्स आएंगी। तो ये जितना भी हमने राउंड्स और फोल्ड कर रहे हैं ना, इसी की वजह से crispy बनेगा। तो हमने ऐसे राउंड कर लिया। अब ये ना दो लोई का आटा है, दो इसमें kachori हमारी बन जाएंगी, samosa kachori. तो मैं इसको बीच से कट कर लूँगी क्योंकि ये बहुत थिक हो जाएगा अगर मैं लूँगी तो, इसे हमें थिन चाहिए। तो हमारी जो लोई है दो तैयार हो गई हैं। इसी तरह से हम बाकी की लोई भी तैयार कर लेंगे। मैं आपको दूसरी भी लोई दिखा देती हूँ किस तरह से तैयार की थी मैंने। दोबारा हमने बेल लिया लोई को, आ, घी डाला, सूखा मैदा डाल देंगे, वन बाय वन लेयर को फोल्ड करेंगे, उस पर भी हम घी डालेंगे फर्स्ट, फिर हम मैदा डालेंगे, then दूसरा भी हम फोल्ड करके उसके ऊपर भी सेम टू सेम करेंगे, लास्ट भी हम ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे। फिर हमें राउंड कर लेना है। बहुत इजी सा है, आप करेंगे तो आपको तुरंत की तुरंत हो जाएगा और दिमाग में भी एक बार में बैठ जाएगी इस तरह से करना है। ईच एंड एवरी प्रोसेस आपको याद हो जाएगा। अब इसे राउंड कर लेना है और बीच से कट कर लेना है, जिससे आपकी दो लोई एक में से तैयार हो जाएगी। और आप देख सकते हैं हमारे लोई में इस तरह की जो है लेयर्स आई हैं और ये बहुत crispy बनेगा इस वजह से।
और हमारी लोई जो है अब तैयार है सारी सारी मैं आपको लोई दिखा देती हूँ किस तरह से मैंने बना के तैयार की है, जैसे बताई थी वैसी। अभी हमारी लोई है ना, ये ना थोड़ी छोटी हो गई है। अब हम इसे ना जितना थोड़ा सा पतला बेलेंगे, ज़्यादा हमें मोटा नहीं रखना है और बहुत crispy बनेगा ये। तो मैंने इसी हिसाब से आप देख सकते हैं मैंने ये बेल लिया है। और जो हमारी स्टफिंग है, स्टफिंग को आपको ना ठंडा यूज़ करना है, मीन्स इसको गरम-गरम इस्तेमाल नहीं करना, वरना ये आटा है ना सॉफ्ट हो जाएगा। तो स्टफिंग भर लेंगे, अच्छी क्वांटिटी में भरेंगे। चारों तरफ इसमें हम पानी से ना पानी लगा देंगे जिससे ये चिपक जाए आसानी से। और कुछ नहीं करना, सिंपल फर्स्ट लेयर वो लेयर को ना आपस में जॉइंट कर देना है, मीन्स ऐसे करके इसे क्लोज़ कर देना बीच में। जैसे सिमिलर ये थोड़ा गुजिया के मोमोज़ के, बट इसमें मैंने कोई डिज़ाइन नहीं बनाई है, सिंपल सा रखा है क्योंकि आप इजीली इसे बना सकें इस वजह से, वरना मैं इसमें डिज़ाइन सोच रही थी बनाने के लिए, पर मैंने इसको एकदम सिंपल रखा है आपके लिए। आप देख सकते हैं सेकंड में को, सेकंड को भी हम इसी तरह से कर लेंगे। इसमें हम स्टफिंग भरेंगे और चारों तरफ हम पानी लगा देंगे, पानी से इजीली चिपक जाएगा। पानी को लगा के हम इसको क्लोज़ कर देंगे इसी तरह से, एक पफ पेस्ट्री की तरह से। तो ये हमारे तैयार है। आप देख सकते हैं कितना आसान था इसे बनाना। इसको क्लोज़ कर देंगे, बिल्कुल भी खुलेगा नहीं, आप टेंशन ना लें, पर अच्छे से इसे प्रेस कर दें पानी लगा के। और हमारी samosa kachori अच्छी तरह से ये रेडी हो गई है। बस इसे आप डीप फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं ये तैयार है। तो हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें अच्छा खूब ढेर सारा तेल होना चाहिए। अब इसका टेम्परेचर देख लें आप, तेल को ज़्यादा हमें गर्म नहीं चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए तेल, ठीक है। फिर उसमें हम डाल देंगे कचौड़ियाँ, फिर हम लो फ्लेम कर देंगे, एकदम लो फ्लेम में ये कुक होगा। लो फ्लेम में ही जब कुछ बनता है मट्ठी जैसी चीज़ या फिर कुरकुरी samosa, तो ना crispy बनता है, मैदा वाले आइटम तो crispy बनते हैं। तो हम लो फ्लेम पे इसे कुक करेंगे, पर एक तरफ जब ये ब्राउन होना शुरू हो जाए फिर आप मीडियम कर दें इसे, फिर आप मीडियम टू हाई पे भी सेंक सकते हैं एंड में पर। फिर हम हमारे जो हैं ये जो kachori हैं, samosa kachori अच्छी तरह से ब्राउन हो गई है, गोल्डन हो गई है। अब हम यहाँ पे इसे निकाल लेंगे और बहुत मज़ेदार ये तैयार हुई है। आप देख सकते हैं किस हिसाब से इसकी पतली पतली सी ये लेयर्स आई हैं, ऐसी आएंगी, बहुत crispy बनता है ये, ट्रस्ट मी। सेकंड बैच भी मैं कढ़ाई में डाल दूंगी। आप ध्यान रखें कढ़ाई में एक ही बार में खूब सारे ना डालें आप, तो मैंने तीन ही तीन डाली हैं हर बार में, तो क्योंकि ये बहुत बड़ी साइज़ भी थी kachori की हमारी। तो हमारी samosa kachori एकदम तैयार हैं। आप इसे सर्व करें सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ, मज़ेदार लगती हैं, बहुत crispy लगती हैं। मेहमान आए तो बनाएं, बच्चों के लिए बनाएं, बहुत मज़ेदार बनती हैं। एकदम पतली इसकी लेयर होती है और बिल्कुल भी अंदर से वैसी नहीं होती। आप इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं, बहुत crispy रहती है लंबे समय तक। तो आप देख सकते हैं कितनी महीन महीन सी इसमें पतली पतली लेयर्स आई हैं और बहुत crispy बनती हैं। इसका जो स्टफिंग है वो भी बहुत मज़ेदार सी स्पाइसी सी है। आप चाहें तो स्टफिंग में और भी सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आई तो like this video and subscribe to my channel. मिलते हैं next video में एक और नई रेसिपी के साथ।